Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में अशोक के साम्राज्य विस्तार और उसकी धार्मिक नीति के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, अशोक का प्रारंभिक जीवन, उसकी मृत्यु कैसे हुई, ये सब बातें हमने पहले वाले वीडियोज में पढ़ ली हैं। और जो मगध महाजनपद के जो हरियक वंश हरियक वंश था, शिशुनाग वंश था, नंद वंश थे, मौर्य वंश थे, उनके प्रारंभिक शासकों के बारे में भी हमने पहले पढ़ा है। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और इतिहास से संबंधित जानकारी मिले जो आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। तो देखिएगा, चलते हैं अशोक के साम्राज्य विस्तार को पढ़ते हैं। अशोक का साम्राज्य विस्तार। अशोक के अभिलेखों के आधार पर हम निश्चित रूप से उसकी साम्राज्य सीमा का निर्धारण कर सकते हैं। उत्तर पश्चिम में दो स्थानों से उसके शिलालेख प्राप्त हुए हैं, पेशावर जिले में स्थित शाहबादगढ़ी और हजारा जिले में स्थित मानसेहरा के अभिलेख। ठीक है, इन स्थानों के अलावा कंदहार के समीप सरेकुला तथा जलालाबाद के निकट काबुल नदी के उत्तरी किनारे पर स्थित लगमान से अशोक के अरामेइक लिपि के लेख मिले हैं। ठीक है, इन अभिलेखों के प्राप्त स्थानों से यह स्पष्ट होता है कि उसके साम्राज्य में हिंदू कुश एरिया अर्थात हेरात, आरकोसिया, कंधार तथा जेड्रोसिया शामिल थे। इन प्रदेशों को सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को दिया था। चीनी यात्री ह्वेनसांग कपिशा में अशोक के स्तूप का उल्लेख करता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि अशोक के साम्राज्य में अफगानिस्तान का एक बड़ा भाग सम्मिलित था। उत्तर में कालसी, जो उत्तर प्रदेश के देहरादून जिले में स्थित है, से उसका शिलालेख मिला है। रुमिनदेई तथा निगलिवा के स्तंभ लेखों से पता चलता है कि उत्तर में हिमालय क्षेत्र का एक बड़ा भाग जो नेपाल की तराई में स्थित है भी उसके साम्राज्य में स्थित था। दक्षिण की ओर कर्नाटक कर्नाटक राज्य के ब्रह्मगिरी, जो चित्तलदुर्ग जिला है, उसमें मास्की राय रायचूर जिले में स्थित है। जटिंग रामेश्वरम चित्तलदुर्ग जिले में, सिद्धपुर ब्रह्मगिरी से एक मील पश्चिम में स्थित से उसके लघु शिलालेख मिलते हैं। इन इनसे उसके साम्राज्य की दक्षिणी सीमा कर्नाटक राज्य तक जाती है। द्वितीय शिलालेख में अशोक अपनी दक्षिणी सीमा पर स्थित चोल, पांडेय, सत्यपुत, केरलपुत तथा ताम्रपर्णी के नाम बताता है।
चोल राज्य में तमिलनाडु के त्रिचनापल्ली तथा तंजोर का क्षेत्र था। पांड्य राज्य में मदुरा, रामनाद तथा तिरुनेवेली के जिले शामिल थे। केरलपुत राज्य में दक्षिण मालाबार क्षेत्र था। सत्यपुत की पहचान संदिग्ध है, पता नहीं है। और ताम्रपर्णी से तात्पर्य लंका से है। इन सभी के साथ अशोक का मैत्रीपूर्ण संबंध था। इससे स्पष्ट है कि दक्षिण के भाग को छोड़कर जो चोल, पांडे, सत्यपुत तथा केरलपुत उसके अधिकार में थे, इन क्षेत्रों को छोड़कर संपूर्ण भारत अशोक के अधिकार में था। तो दक्षिण भारत को छोड़कर अर्थात जो चोल, पांडे, सत्यपुत तथा केरलपुत है, ये तो उसके अधिकार में थे, बाकी का दक्षिणी भाग छोड़कर संपूर्ण भारत है वह अशोक के अधिकार में था। तेरहवें शिलालेख में अशोक के समीपवर्ती राज्यों की सूची इस प्रकार मिलती है, देखिएगा। योन, कंबोज, गंधार, रठिक, भोजग, पितनिक, आंध्र, नाभक, नाभ, नाभम, नाभमपति, नाभमपति, पारिमिदस, तो ये सारे हैं, ये उसके समीपवर्ती राज्य थे। इनमें योन तथा यवन, कंबोज तथा गंधार प्रदेश उत्तर पश्चिमी सीमा पर स्थित थे। भोज पर भोज बरार तथा कोंकण में रठिक या राष्ट्रिक महाराष्ट्र में निवास करते थे। पितिनिक पैठन में तथा आंध्र राज्य कृष्णा और गोदावरी नदियों के बीच स्थित था। नाभक तथा नाभपमीस राज्य पश्चिमी सीमा प्रांत के बीच कहीं बसा था। पारिमिदस के समीकरण के विषय में विवाद है। रायचौधरी इसे विंध्य क्षेत्र में तथा भंडारकर बंगाल के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित बताते हैं। पश्चिम में काठियावाड़ में जूनागढ़ के समीप गिरनार पहाड़ी तथा उसके दक्षिण में महाराष्ट्र के थाना जिले के सोपारा नामक स्थान से उसके शिलालेख मिलते हैं। बंगाल की खाड़ी के समीप स्थित कलिंग राज्य को अशोक ने अपने अभिषेक के आठवें वर्ष में जीता था। तो बंगाल की खाड़ी के समीप जो स्थित है कलिंग राज्य, उसको अशोक ने अपने अभिषेक के आठवें वर्ष में जीता था। ये क्वेश्चन कई बार आता है, ठीक है। उड़ीसा के दो स्थानों से भी अशोक के अभिलेख मिलते हैं। कौन कौन से? धौली और जौगढ से भी अशोक के अभिलेख मिलते हैं। बंगाल में ताम्रलिप्ति से प्राप्त स्तूप उसके वहां आधिपत्य की सूचना देता है। ह्वेनसांग हमें बताता है कि समतट, पुंड्रवर्धन, कर्ण सुवर्ण आदि में भी अशोक के स्तूप थे। इन सभी अभिलेखों की प्राप्ति स्थानों से यह स्पष्ट हो जाता है कि उसका साम्राज्य उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत अफगानिस्तान से लेकर दक्षिण में कर्नाटक तथा पश्चिम में काठियावाड़ से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक विस्तृत था।
कश्मीरी कवि कल्हण की राजतरंगिणी से पता चलता है कि उसका कश्मीर पर भी अधिकार था। इसके अनुसार उसने वहां धर्मारण्य विहार में अशोकेश्वर नामक मंदिर की स्थापना करवाई थी। कल्हण अशोक को कश्मीर का प्रथम मौर्य शासक बताता है। ठीक है, उसके साम्राज्य की उत्तरी सीमा हिमालय पर्वत तक जाती थी। इस प्रकार वह अपने समय के विशालतम साम्राज्यों में से एक था। तो देखो यहाँ पर हम लोगों ने अशोक का साम्राज्य विस्तार पढ़ा। इससे कई बार कई क्वेश्चन पूछ लेते हैं, सीधा सीधा ऐसे भी पूछ लेते हैं अशोक का साम्राज्य विस्तार बताइए, तो आपको अच्छे से इसको समझना चाहिए। ओके, अब हम पढ़ते हैं मौर्य शासक अशोक की धार्मिक नीति। अशोक ने व्यक्तिगत रूप से बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया तथा पूर्ण रूप से आश्वस्त हो गया कि जो कुछ भगवान बुद्ध ने कहा है वह शब्दशः सत्य है। तथापि अपने विशाल साम्राज्य में उसने कहीं भी किसी दूसरे धर्म अथवा संप्रदाय के प्रति अनादर अथवा असहिष्णुता प्रदर्शित नहीं की। अशोक के अभिलेख इस बात के साक्षी हैं कि अपने राज्य के विभिन्न मतों तथा संप्रदायों के प्रति वह सदैव उदार एवं सहनशील बना रहा है। उसने बलपूर्वक किसी को भी अपने मत में दीक्षित करने का प्रयास नहीं किया। सातवें शिलालेख में वह अपनी धार्मिक इच्छा व्यक्त करते हुए कहता है कि सब मतों के व्यक्ति सब स्थानों पर रह सके, क्योंकि वे सभी आत्मसंयम एवं हृदय की पवित्रता चाहते हैं। स्पष्ट है कि अशोक ने यह भली भांति समझ लिया कि सभी धर्मों में सच्चाई का अंश विद्यमान है तथा यह समझ लेने पर उसका सभी मतों के प्रति उदार होना स्वाभाविक ही था। बारहवें शिलालेख में वह विभिन्न धर्मों के प्रति अपने दृष्टिकोण को और अधिक स्पष्ट करते हुए कहता है, मनुष्य को अपने धर्म का आदर और दूसरे धर्म की अकारण निंदा नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो ये उक्ति बारहवें शिलालेख में कही गई है कि मनुष्य को अपने धर्म का आदर और दूसरे धर्म की अकारण निंदा नहीं करनी चाहिए। ठीक है, एक न एक कारण से अन्य धर्मों का आदर करना चाहिए। ऐसा करने पर मनुष्य अपने संप्रदाय की वृद्धि करता है तथा दूसरे के संप्रदाय का उपकार करता है। इसके विपरीत करता हुआ वह अपने संप्रदाय को क्षीण करता तथा दूसरे के संप्रदाय का अपकार करता है। ठीक है ना, जो कोई अपने संप्रदाय के प्रति भक्ति और उसकी उन्नति के लालसा से दूसरे के धर्म की निंदा करता है, वह वस्तुतः अपने संप्रदाय की ही बहुत बड़ी हानि करता है। लोग एक दूसरे के धर्म को सुने, इससे सभी संप्रदाय बहुश्रुत अर्थात अधिक ज्ञान वाले होंगे तथा संसार का कल्याण होगा। इन पंक्तियों में स्पष्ट है कि एक सच्चे अन्वेषक की भांति अशोक ने यह पता लगा लिया था कि विभिन्न मतों की संकीर्ण बुद्धि ही आपसी कलह एवं विवाद का कारण बनती है, अतः वह सबको उदार दृष्टिकोण अपनाने का उपदेश देता है। इस बात के प्रमाण है कि अशोक की दानशीलता से बौद्धेतर जनों एवं जैनों एवं संप्रदायों को भी बहुत लाभ मिला। उसने बराबर बाराबार जो गया जिले में स्थित है उस पहाड़ी पर आजीवक संप्रदाय के सन्यासियों के निवास के लिए कुछ गुफाएं निर्मित करवाई थी। यवन जातीय तुस्सासे को अशोक ने काठियावाड़ प्रांत का राज्यपाल नियुक्त किया। राजतरंगिणी से पता चलता है कि कश्मीर में उसने विजयेश्वर नामक एक शैव मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था तथा उसके भीतर दो समाधियां निर्मित करवाई थी। इन उदाहरणों से अशोक की धार्मिक सहिष्णुता सिद्ध हो जाती है। तो इसका मतलब ये है कि भाई जो अशोक है उसने सभी धर्मों में सभी धर्मों में आस्था जताई थी। उसका कहना था कि अपने धर्म में तो आस्था रखो ही रखो, दूसरे के जो दूसरे का जो धर्म है उसको बिना किसी कारण के निंदा मत करो, दूसरे धर्मों में भी आस्था बनाए रखो ताकि जीवन में खुशियाँ आएँ, संसार का भला हो। तो इस वीडियो में हमने अशोक के साम्राज्य विस्तार और उसकी धार्मिक नीति के बारे में पढ़ा। आगे के वीडियोज में हम अशोक के उपलब्धियों के बारे में तथा उसने कौन कौन से जनता के लिए भलाई के लिए कार्य किए थे, इन सभी के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।